नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है AstroJan के इस वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे हृदय रेखा की। हाथ के अंदर जो सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट रेखा होती है उसे हृदय रेखा कहते हैं। हृदय रेखा प्रतीक होती है प्रेम भाव का, इसे प्रेम भाव रेखा भी कहा जाता है। यह राजयोग के बारे में भी बता सकती है। यह स्वभाव इंसान के नेचर के बारे में बताती है। इस रेखा को देख करके यह पता किया जा सकता है कि इंसान के अंदर कितनी एनर्जी है, वह कितना उत्साहित है। इस रेखा के माध्यम से हम यह भी जान सकते हैं कि इंसान के अंदर सहनशीलता कितनी है। दोस्तों, इंसान की ईमानदारी भी हम इस रेखा को देख करके जान सकते हैं। अगर यह रेखा बहुत ही अच्छा कर्व ऊपर की तरफ बनाती है तो ऐसे लोग सकारात्मक होते हैं। दोस्तों, इंसान की कल्पनाशीलता के बारे में भी हम इस रेखा से जान सकते हैं। इस रेखा को देखकर यह भी अनुमान लगाया जा सकता है कि इंसान कितना आध्यात्मिक है। दोस्तों, इसे आयु रेखा भी कहा जाता है। तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं और हृदय रेखा को समझने की कोशिश करते हैं। जैसा कि अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं तो आपको पता चल रहा होगा कि हाथ में कौन सा पर्वत कहाँ होता है। सबसे जो इम्पोर्टेंट रेखा होती है वह होती है जीवन रेखा। हाथ में एक मस्तिष्क रेखा होती है और हृदय रेखा की तो हम अभी बात ही करेंगे। दोस्तों, हृदय रेखा जो होती है वह मंगल पर्वत और बुध पर्वत के बीच में कुछ इस तरीके से निकलती है, इसे हम हृदय रेखा कहते हैं। दोस्तों, अगर यह रेखा गहरी है और कुछ इस तरीके की बन रही है, कर्व बनाते हुए बहुत ही सुंदर रेखा, तो इस केस के अंदर जो आपका जीवन साथी होता है ना, वो बहुत ही सुंदर होता है, बहुत ही इंटेलिजेंट होता है। आप जब भी उसे इंट्रोड्यूस कराते हैं तो आपको प्राउड फील होता है। दोस्तों, हम हृदय रेखा को यहाँ पर थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। यदि यह हृदय रेखा यहाँ से निकलती है और शनि पर्वत की तरफ मुड़ जाती है तो इस केस के अंदर इसमें शनि पर्वत की प्रॉपर्टीज आ जाती हैं। तो होता क्या है कि ऐसे जो लोग होते हैं ना, वह प्यार बड़ा सोच समझ कर करते हैं, उसमें फ़ायदा नुकसान देखते हैं। ज़्यादातर इनका प्यार फिजिकल होता है और अगर ये रिश्ते निभाएंगे ना तो उसमें फ़ायदा देखेंगे और नुकसान देखेंगे। यदि यह रेखा कुछ इस तरीके की बनी हो, जैसी मैं अभी आपको बना के दिखाता हूँ, यदि यह रेखा यहाँ से निकली और बृहस्पति पर्वत की तरफ जाती है कुछ इस तरीके से, तो ऐसे जो लोग होते हैं ना वो बहुत ही अच्छे होते हैं। वह निस्वार्थ प्यार करते हैं, इनमें प्यार की भावना बहुत ज़्यादा होती है। ये लोग ईमानदार होते हैं, ये लोग आध्यात्म की तरफ झुकाव रखते हैं। क्यों? क्योंकि यह जो रेखा है वह बृहस्पति पर्वत की तरफ मुड़ रही है। तो ऐसे लोगों के अंदर दयालुता होती है, यानी कि ये लोग दूसरे लोगों का केयर करते हैं, जो लोग ज़रूरतमंद होते हैं उनकी सहायता भी करते हैं और प्यार तो बहुत ही अच्छे तरीके से करते हैं। दोस्तों, यदि यह रेखा कुछ इस तरीके की बन रही हो।
एक सिरे से निकले और दूसरे सिरे पर जाकर के एंड हो जाए, यानी कि यहाँ से और यहाँ तक पहुँच जाए, तो इस केस के अंदर होता क्या है कि ऐसे लोग बहुत ही ज़्यादा आध्यात्मिक होते हैं। इनका झुकाव अगर ईश्वर की तरफ हो जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। ऐसे लोग ईश्वर की प्राप्ति कर सकते हैं। लेकिन यदि ऐसे लोगों को किसी इंसान से प्यार हो जाए तो ये प्यार जो है वो पागलपन की हद तक करते हैं। ये लोग इतना ज़्यादा केयर करते हैं कि सामने वाला इनकी केयर से परेशान हो जाता है, प्यार से परेशान हो जाता है, लेकिन दिल के बहुत अच्छे होते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम थोड़ा हृदय रेखा को और समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, यह हृदय रेखा इस तरीके से बन रही है, यानी कि यहाँ पे एक वी शेप बन रहा है कुछ इस तरीके से। इसे मैं थोड़ा और ड्रॉ करके दिखाता हूँ कुछ दूसरे वे के अंदर। यदि यह रेखा यहाँ से निकली, बृहस्पति पर्वत की तरफ गई और एक रेखा निकल के शनि पर्वत की तरफ मुड़ गई। दोस्तों, इस केस के अंदर जो प्यार करने वाले लोग होते हैं ना, वह लोग बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक होते हैं। एक तो दिल से भी प्यार करते हैं और इनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा रोमांस होता है, यानी कि इसके अंदर शनि की भी प्रॉपर्टी आ रही है और बृहस्पति की भी प्रॉपर्टी आ रही है। तो ऐसे लोगों का प्यार बहुत ही अच्छा होता है। ऐसे लोग लव मैरिज करना पसंद करते हैं और काफ़ी बार ऐसे लोगों की लव मैरिज भी होती है। दोस्तों, अगर यहाँ पर एक और रेखा निकल जाए कुछ इस तरीके से, तो इस केस के अंदर राजयोग बनता है। तो आज के ज़माने में अगर हम राजयोग की बात करें तो हर कोई तो राजा नहीं बन सकता, लेकिन यहाँ पे राजयोग का मतलब ये होता है कि ज़िंदगी एक राजा की तरह है। ऐसे लोग प्रेम करने वाले होते हैं। राजयोग यहाँ पर ये दर्शाता है कि ऐसे लोगों के पास सब कुछ होता है। उनके पास अपना घर होता है, अपनी गाड़ी होती है, घर के अंदर नौकर चाकर भी होंगे। ऐसे लोग जो कपड़े पहनते हैं वो बहुत ही अच्छे कपड़े पहनते हैं। ऐसे लोग बहुत ही दयालु होते हैं, ईमानदार होते हैं, सहनशील होते हैं और इनकी कल्पना शक्ति भी बहुत अच्छी होती है। और ऐसे लोग स्पिरिचुअल भी होते हैं। जब यह बात करते हैं तो दूसरे लोग इनकी बात मानते हैं और सुनते हैं, क्योंकि यह सभी लोगों का बहुत ख्याल रखते हैं। चलिए दोस्तों, हम हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। यदि यह हृदय रेखा इस तरीके का कर्व बनाती है ऊपर की तरफ दोस्तों, तो यह लोग सकारात्मक होते हैं। जीवन में अगर परिस्थितियाँ खराब भी होती हैं लेकिन ये हमेशा पॉजिटिव रहते हैं, हमेशा बेहतर करना चाहते हैं। ये उम्मीद करते हैं कि हमारी आने वाले समय में जो लाइफ है वो बहुत ही बेटर होगी, क्योंकि ये लोग उत्साहित रहते हैं काम करने के लिए, इनके अंदर एनर्जी होती है। क्योंकि ये जो कर्व है ना, यहाँ पर ये पॉजिटिविटी को शो करता है। हमेशा ये लोग पॉजिटिव रहते हैं और इनके अंदर उत्साह तो होता ही है और लगातार काम करने की टेंडेंसी भी होती है, जीवन में तरक्की पाना चाहते हैं।
चलिए दोस्तों, हम जरा हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, हृदय रेखा कुछ इस तरीके से निकल के नीचे की तरफ कर्व बनाती है, तो ये जो कर्व यहाँ पर डाउन साइड में बन रहा है ना, तो ये नेगेटिविटी को शो करता है। ऐसे लोग पॉजिटिविटी में भी नेगेटिव चीज़ें देखते हैं। चलिए दोस्तों, हम हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। यदि हृदय रेखा बिल्कुल स्ट्रेट बनती है, चाहे छोटी बने चाहे बड़ी बने, तो इस केस के अंदर लोग जो होते हैं वेल फोकस्ड होते हैं, अपने काम के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करते हैं, उन्हें अपना काम बहुत अच्छे तरीके से करना आता है। इन लोगों को दुनियादारी से कोई मतलब नहीं रहता। ऐसे लोग अपने काम को पूरा अंजाम देते हैं। अगर इन्होंने कुछ सोच लिया है तो उस काम को करेंगे और वेल फोकस्ड रहेंगे। चलिए दोस्तों, हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। ये कुछ इस तरीके से यहाँ पे एक वी बना दे नीचे की तरफ। दोस्तों, ऐसे लोग जो होते हैं ना, वो बड़े ही उदार होते हैं, इनके दिल में बड़ी करुणा होती है, लोगों की मदद करने के लिए एकदम तैयार रहते हैं। इनसे दूसरे लोगों का दुख देखा नहीं जाता। अगर ये फिजिकली या फिर पैसों से मदद नहीं करते तो उन लोगों के लिए दुआ करते हैं कि उनकी परेशानियां दूर हो जाएं, क्योंकि इनके अंदर करुणा बहुत ज़्यादा होती है और ये लोग बहुत दयालु भी होते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। अगर हृदय रेखा कुछ इस तरीके का कर्व बना ले, दोस्तों ऐसे लोग जो होते हैं वो इमेजिनेशन लाइफ में रहते हैं, मतलब अपनी एक दुनिया इन्होंने बना रखी होगी, उसके ये खुद हीरो होंगे या हीरोइन होंगी और उसी के अंदर जीना पसंद करते हैं। लेकिन ऐसे लोग यदि नॉवल लिखे ना तो बहुत अच्छा रहता है, या फिर कोई क्रिएटिव काम करें तो उसके अंदर ये इनोवेटिव आइडियाज़ डाल सकते हैं, यानी कि ऐसा काम कर सकते हैं जो किसी ने सोचा ना हो, क्योंकि ऐसे लोगों के अंदर कल्पना शक्ति, इमेजिनेशन बहुत ही बढ़िया होता है। चलिए दोस्तों, हम हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। हृदय रेखा कुछ इस तरीके से डाउन कर्व बनाती हुई ऊपर की तरफ जाए। ऐसे लोग जो होते हैं वो लोग बड़ा ही प्रैक्टिकल होते हैं। ये लोग सही को सही कहते हैं, गलत को गलत कहते हैं। इन लोगों को चापलूसी करना नहीं आता। ये लोग स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं, काम हो जाएगा तो हाँ, काम नहीं होगा तो ना। किसी के साथ झूठ नहीं बोल सकते। जो कुछ है प्रैक्टिकल है। इतनी मेहनत की तो इतना ही पैसा मिलेगा, इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो इतना ही काम होगा। बिल्कुल प्रैक्टिकल लाइफ एकदम प्रैक्टिकल है। जितना हम इनपुट डालेंगे उतना आउटपुट हमें मिलेगा। चलिए दोस्तों, हम जरा अब हृदय रेखा के बारे में और समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, हृदय रेखा के साथ एक और रेखा यहाँ पे इस तरीके से उसके समानांतर चल रही है, तो उस केस के अंदर हृदय रेखा की जो इंटेंसिटी होती है वह डबल हो जाती है। चलिए दोस्तों, हम हृदय रेखा को थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं। इसे आयु रेखा क्यों कहा जाता है? यदि यह हृदय रेखा यहाँ से निकले और बुध पर्वत की तरफ चली जाए, यानी कि हृदय रेखा छोटी हो, तो इसके इसके अंदर कहा जाता है कि अल्पायु होगी। यदि यह रेखा कुछ इस तरीके से निकलती है और सूर्य पर्वत की तरफ चली जाती है, तो इस केस के अंदर अल्पायु होगी लेकिन थोड़ी सी ज़्यादा होगी, ऐसा अनुमान लगाया जा सकता है। दोस्तों, किसी की अल्पायु कहने से पहले उसकी जीवन रेखा को बहुत अच्छे तरीके से देख लें। यदि जीवन रेखा मोटी है, गहरी है और लंबी है तो हम इस रेखा की एक्टिविटी को इग्नोर भी कर सकते हैं, क्योंकि हाथ के अंदर कोई भी प्रिडिक्शन करने से पहले हमें बहुत सारी सहायक रेखाएं और पर्वतों को देखना होता है, तभी आप अच्छे से प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि हाथ के अंदर क्या सिम्टम्स हैं। चलिए दोस्तों, हम थोड़ा हृदय रेखा को और समझने की कोशिश करते हैं। यदि यह हृदय रेखा कुछ इस तरीके से बनी हुई है और यहाँ पर कट लगे हुए हैं, यानी कि यहाँ पर कुछ कट बन जाते हैं हैं या फिर यह रेखा टूट जाती है, तो इस केस के अंदर लोगों की तबीयत जो है वह थोड़ी ख़राब रह सकती है। तो अपने खान पान का आपको ख्याल रखना है। हो सकता है काफ़ी बार इस रेखा के अंदर कुछ इस तरीके के क्रॉस बने हों या ये रेखा टूट रही है या फिर बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो रही है, तो यह यह दर्शाता है कि आपको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखना है। अच्छी डाइट लीजिए, प्रॉपर एक्सरसाइज कीजिए, अपना ख्याल रखिए, क्योंकि यहाँ पर हृदय रेखा बता रही है कि आपकी तबीयत खराब हो सकती है, आपको हार्ट से रिलेटेड कोई डिजीज़ हो सकती है, तो इसलिए अपने आप को हेल्दी रखिए। चलिए दोस्तों, अब मैं उम्मीद करता हूं कि अब आप समझ गए होंगे कि हृदय रेखा किन-किन चीज़ों का प्रतीक होती है। यदि आप हमारे एस्ट्रोलॉजर से बात करना चाहते हैं तो आप AstroJan एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हैं और चाहे तो दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। मैं भगवान शिव और पार्वती से यह प्रार्थना करूंगा कि वह आपको हमेशा खुश रखें और आपकी सारी मनोकामना पूर्ण करें। आप लोगों ने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।